Hello guys, आपका हमारे YouTube channel Stock with Deep by Chetilal Financial Services में फिर से स्वागत है। कीप इन्वेस्टिंग कीप ग्रोइंग। अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको आने वाली नोटिफिकेशंस के बारे में भी यहाँ पे पता लगता रहेगा। तो स्टार्ट करने से पहले आज के दिन का एक पहला वीडियो अभी तक आ चुका है, जिसमें यूएस फेड की जो मीटिंग हुई है उसका जो आउटकम है वो सारा का सारा बताया गया है। और इससे देखिए भारतीय बाजारों पे कितना जो है असर पड़ सकता है। जैसे आज की अगर हम बात करते हैं तो आज भी देखिए एक नेगेटिव टेरिटरी में जो है क्लोजिंग आपको होते हुए देखने को मिली है। तो इसका आगे क्या इम्पैक्ट रहने वाला है और इस तरह की जो मार्केट है उसमें अर्न करने के लिए किस तरह की जो रणनीति है वो आपको अपनानी है, ये सारा कुछ यहाँ पे बताया गया है। और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं बहुत ही बड़े दिग्गज Adani Power के बारे में। देखिए पावर सेक्टर की अगर बात करते हैं तो Adani Power की अगर रिटर्न्स की बात कर लेते हैं, पिछले कुछ टाइम में बहुत ज़बरदस्त और बहुत ही हाईएस्ट रिटर्न इस शेयर ने दिए हैं, क्योंकि देखिए बहुत टाइम तक कंसोलिडेशन के अंदर भी ये शेयर फंसा हुआ था। और आज की अगर हम क्लोजिंग की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे लास्ट में जाते जाते एक आपको अपर सर्किट देखने को मिला है तेरह पॉइंट के साथ साथ, और लास्ट बिल्कुल लास्ट में जाते हुए ये सर्किट आपको देखने को मिला है। और अदरवाइज वैसे नॉर्मली बात करते हैं तो देखिए एक नॉर्मल ट्रेडिंग यहाँ पे चल रही थी, यानी कि देखिए ये जो था ये था आपका बाइंग जोन। और हम अगर पाँच दिनों की बात करते हैं तो देखिए कल की बात करते हैं तो कल भी यहाँ लोअर सर्किट लगा था और उससे पहले भी यहाँ पे लोअर सर्किट लगते हुए दिखाई दिया। यानी कि देखिए लगभग 30 पॉइंट की रिकवरी, यानी कि 300 से लेके 280 तक ये शेयर आ चुका है, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और अगर हम यहाँ पे सपोर्ट की बात कर लेते हैं तो देखिए यहाँ पे ये जो 250 की थी बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट थी। देखिए पहले भी डिस्कस किया है, तो ये जो सपोर्ट है ये बिल्कुल भी ब्रेक होने वाली नहीं थी और आज यहाँ से दोबारा रिवर्स होता हुआ ये शेयर आपको यहाँ पे दिखाई दिया है। और देखिए इस तरह के जो शेयर्स होते हैं ना वहाँ पे बहुत ज़बरदस्त कमाई का मौका भी होता है। फाइनेंशियली बात करते हैं तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी अभी आज के टाइम में हो चुकी है। और पिछले दोस्तों वन ईयर की बात कर लेते हैं तो वन ईयर में ऑलमोस्ट आपका जो पैसा है ना यहाँ पे दो गुना पैसा हो चुका है वन ईयर के अंदर अंदर 208 परसेंट के रिटर्न मिले हैं। और थोड़ा सा अगर हम पीछे चले जाते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि इस अगर 22 जून 2018 की बात करते हैं या फिर हम बात कर लेते हैं 27 मार्च 2000 मार्च 2020 की, तो वहाँ पे शेयर का जो प्राइस हुआ करता था वहाँ पे हुआ करता था तीस रुपये के आसपास, चालीस रुपये के आसपास, जो आपको यहाँ पे स्क्रीन में दिख पा रहा है, यानी कि छब्बीस रुपये के आसपास तीन अप्रैल 2020 को शेयर था। और वहाँ से 300 पॉइंट की, यानी कि देखिए अगर मैं रिटर्न्स में बात करूँ ना ओवरऑल और देखिए इस शेयर को देखिए हर हाल पे हर वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया है, हर दम बुलिश रहे। और वहाँ से अगर बात करते हैं तो विद इन टू ईयर्स, दो साल की बात करते हैं तो आपको यहाँ पे जो रिटर्न मिलेगा दोस्तों 800 परसेंट, यानी कि जो आपने पैसा लगाया दो साल पहले वो आपका आठ गुना पैसा हो गया। तो इस तरह के जो शेयर होते हैं वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग शेयर होते हैं। और अभी बहुत ही बड़ी बिग ब्रेकिंग न्यूज़ हमें यहाँ पे आते हुए देखने को मिल चुकी है इस शेयर के बारे में, हमारे सामने आ चुके हैं और बहुत ज़बरदस्त आउट परफॉर्म कंपनी ने की है। कंपनी की अगर हम बात करते हैं प्रॉफिट्स की, तो देखिए कंपनी का जो प्रॉफिट है ना 4645 करोड़ रुपए के आसपास जो है बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। इसमें रिवेन्यू की बात करते हैं तो तिरानवे परसेंट की ग्रोथ रिवेन्यूज के अंदर देखने को मिली है क्यू ऑन क्यू बेसिस पे। तो बहुत शार्प और बहुत ज़बरदस्त। और देखिए इसके पीछे की जो सबसे बड़ी वजह है वो दोस्तों ये कि इंडिया के अंदर एक एनर्जी क्राइसिस अभी क्रिएट हो चुका है। और देखिए पिछले कुछ टाइम की बात करते हैं, पिछले यानी कि एक महीने डेढ़ महीने की बात करते हैं तो बहुत सारे स्टेट ऐसे भी है जहां पे पावर कट लगाने की नौबत आ गई थी और पावर कट लगाए भी है छः छः घंटे के। एनसीआर की बात करते हैं तो दिन में छः छः घंटे के पावर कट लगाए, तो वहाँ पे इन कंपनीज को पूरा पूरा फ़ायदा आपको होते हुए दिखाई दिया। और देखिए नेक्स्ट क्वार्टर की अगर हम बात करते हैं, यानी कि जब नेक्स्ट क्वार्टर आएगा एफ वाई ट्वेंटी थ्री का, तो देखिए वहाँ भी एक अच्छा खासा आपको रिवेन्यू जनरेट होता हुआ यहाँ पे दिखाई देगा। आज की अगर हम इस क्वार्टर की बात करते हैं तो या इस ईयर की बात कर लेते हैं तो 4645 करोड़ का प्रॉफिट हमें देखने को मिला है। जबकि लास्ट ईयर की बात करते हैं, लास्ट ईयर के लास्ट क्वार्टर की सेम, तो वहां पे सिर्फ तेरह करोड़ था। यानी कि जो ग्रोथ है ना दोस्तों, कई गुना बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ यहाँ पे आपको देखने को मिली है। और देखिए ये शेयर एक ऐसा शेयर है जहाँ पे आपका पैसा अभी भी बहुत ज़बरदस्त तरीके से बनेगा। और देखिए मैंने लास्ट टाइम जब एक वीडियो बनाई थी तो देखिए उसमें बहुत बड़े टारगेट इसके दिए थे हज़ार रुपये के, और ये जो टाइम ड्यूरेशन था इसका टाइम ड्यूरेशन था फाइव टू एट ईयर्स, यानी कि पाँच से आठ सालों में एक हज़ार यानी कि नौ गुना आपका पैसा होने वाला है। ये चीज़ें मैंने खुल के गई थी। और देखिए तीन गुना तो ऑलमोस्ट हो चुका है, सौ रुपये से तीन सौ रुपये तो शेयर आ चुका है। कंसोलिडेटेड रिवेन्यू की अगर बात करते हैं तो तिरानवे percent year on year growth देखने को मिली है हमें रिवेन्यूज़ के अंदर, जो कि तेरह हज़ार तीन सौ आठ करोड़ रुपीज़ के आसपास रहा कंपेयर टू छः हज़ार नौ सौ दो करोड़। यानी कि लास्ट ईयर के लास्ट क्वार्टर की बात करते हैं सेम, तो छः हज़ार नौ सौ दो करोड़ के आसपास रहा, जबकि यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो ऑलमोस्ट डबल यहाँ पे हमें ग्रोथ रिवेन्यूज़ के अंदर देखने को मिल रही है।
और यहाँ पे अगर हम पीरियड रिवेन्यू की बात करते हैं तो 2946 करोड़ रुपीस के आसपास रहा, जबकि पिछले क्वार्टर की बात करते हैं तो वहाँ पे एक हज़ार नौ सौ बयासी करोड़। तो देखिए यहाँ पे जो जंप है ना वो बहुत ज़बरदस्त देखने को मिला है। और एबिटा की बात करते हैं तो यहाँ पे एबिटा में भी दो सौ इकहत्तर percent year on year growth यहाँ पे देखने को मिली है, जो कि सात हज़ार नौ सौ बयालीस करोड़ रुपीज़ के आसपास रही। और अगर हम पिछले क्वार्टर की बात करते हैं तो 2143 करोड़। तो देखिए ईयर ऑन ईयर एबिटा के अंदर भी बहुत शार्प और बहुत तेज ग्रोथ यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। और देखिए इसी के साथ ना अब ये कंपनी यहाँ से चल चुकी है और बहुत सारे प्रोजेक्ट भी इन्होंने लास्ट ईयर लेते हुए हमें ये कंपनी दिखाई दी है। और लास्ट टाइम की अगर हम बात करते हैं तो देखिए इनका एक केस भी चला हुआ था कई जगह, जो इनके अमाउंट जो है रुके हुए थे, उस चीज़ का भी हमें यहाँ पे फ़ायदा देखने को मिल रहा है। तो देखिए बहुत सारे राजस्थान सरकार की बात करते हैं या फिर और अदर स्टेट्स की बात करते हैं तो वहाँ पे जो इनका पैसा फंसा हुआ था करीबन एक जगह दस हज़ार करोड़ के आसपास फंसा हुआ था और एक, एक जगह आठ नौ हज़ार करोड़ के आसपास फंसा हुआ था। तो सुप्रीम कोर्ट ने वो पैसा इनको टाइम पे देने को कहा था स्टेट्स को, तो उसका फ़ायदा भी यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है इस कंपनी के अंदर। और अगर हम बात करते हैं इंडिया के अंदर इलेक्ट्रिसिटी डिमांड की, तो दोस्तों बहुत ज़बरदस्त कंटिन्यू ग्रोथ इंडिया के अंदर देखने को मिल रही है। और जो ये जो इकोनॉमिक जो एकदम से बूस्ट की है, क्योंकि देखिए पहले अगर हम कोरोना की बात करते हैं तो बहुत ज़बरदस्त शॉर्टफॉल हमें हर चीज़ के अंदर देखने को मिला था, जो एक तरीके से जो बिजनेसेस थे वो पूरे ठप हो चुके थे। और अब जब लॉकडाउन हर चीज़ ओपन हो चुकी है बहुत ज़बरदस्त तरीके से, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि जो ग्रोथ है ना, ग्रोथ के अंदर बहुत शार्प और बहुत तेज़ी से रिकवरी हमें यहाँ पे आते हुए दिखाई दी है। और इसका सीधा सीधा असर इलेक्ट्रिसिटी की अगर बात करते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी पे भी आता हुआ दिखाई दिया। इवन दो अप्रैल के महीने की बात करते हैं तो बहुत ज़बरदस्त क्राइसिस भी इंडिया के अंदर 2022 के अंदर क्राइसिस भी हमें लास्ट मंथ दिखाई दिया है अप्रैल में, तो उसका भी फ़ायदा अब इन चीज़ों को यहाँ पे आता हुआ दिखाई दे सकता है। दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं तो देखिए आज इसका जो हाई था वो 279.65, यानी कि यहाँ पे अपर सर्किट हमें लगता हुआ दिखाई दिया है। लो इसका दो सौ तिरपन रुपये का था। और अगर हम यहाँ पे वॉल्यूम्स की बात करते हैं तो तीन करोड़ अट्ठानवे लाख के आसपास यहाँ पे हमें बहुत ज़बरदस्त वॉल्यूम भी यहाँ पे क्रिएट होता हुआ दिखाई दिया है, तीन करोड़ अट्ठानवे लाख के आसपास। और आप देखिए दोबारा इसके, दोबारा से इसके अंदर कम से कम 300 तक तो ये शेयर स्ट्रेंथ रखता ही है और 300 तक अभी यहाँ से जाता हुआ भी आपको दिखाई देगा। और देखिए यहाँ पे इन लेवल्स पे भी इसको बाय करके चला जा सकता है, यानी कि यहाँ से भी आपको 20 पॉइंट्स हंड्रेड एंड वन परसेंट मिल जाएंगे। और देखिए जैसे ही 300 का एक जो हर्डल है, यहाँ पे हम कह सकते हैं जो एक 300 का हर्डल है, ये जैसे ही क्रॉस होता है तो यहाँ पे दोस्तों साढ़े तीन सौ रुपये के लेवल भी आपको कुछ ही महीने के अंदर अंदर आते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो इस शेयर को यहाँ से बाय करके चला जा सकता है हंड्रेड एंड वन परसेंट। बहुत ज़बरदस्त और बहुत शानदार रिजल्ट हमें आते हुए इस कंपनी के दिखाई दें। तो इस कंपनी को बिल्कुल भी ना छोड़ें। लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप रखना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए भी आप अपने पोर्टफोलियो के अंदर इस कंपनी को रख सकते हैं और रखना भी चाहिए। एक बहुत ही वैल्यूएबल और एक ग्रोइंग कंपनी है और क्योंकि देखिए आने वाले टाइम में लगभग ढाई तीन लाख करोड़ के आसपास ये ग्रीन एनर्जी के अंदर जो है पैसा लगाने वाले हैं, तो उसका फ़ायदा भी हमें यहाँ पे Adani Power या जितने भी पावर सेक्टर्स के शेयर हैं उन पे आता हुआ दिखाई देगा। तो सभी सेक्टर को, पूरे सेक्टर को और पूरे पावर स्पेस को आपको अपनी नज़र के अंदर रखना है। यहाँ पे आपको अच्छा खासा पैसा बनने वाला है आने वाले टाइम में।